Hello everyone, welcome to my channel All About Biology and this is Jyoti Verma. आज हम लोग बात करने वाले हैं anomalous secondary growth in Boerhaavia stem के बारे में। इससे पहले हम लोग Anomalous secondary growth को डिस्कस भी कर चुके हैं और आज हम लोग यहाँ पर Boerhaavia stem के ts के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। So outline of the section की अगर हम बात करें तो ये लगभग सर्कुलर इन शेप में है। इसके अलावा एपिडर्मिस की अगर हम बात करें तो यूनिसीरिएट एपिडर्मिस यहाँ पर होता है जो कि क्यूटिकल से कवर्ड है। इसके अलावा few multicellular hairs are also present. Cortex की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो कॉर्टेक्स है वो दो पार्ट्स में आपको दिखाई देगी। आउटर कॉर्टेक्स जो कि 3 टू 5 लेयर्ड कोलेनकाइमेटस हाइपोडर्मिस से मिलके बनी है और इनर कॉर्टेक्स जो कि क्लोरेनकाइमेटस जनरल कॉर्टेक्स की सेल्स है। यानी ऊपर जो सेल्स होंगे वो कोलेनकाइमेटस होंगे जिन्हें हम कोलेनकाइमेटस हाइपोडर्मिस कह रहे हैं, और नीचे क्लोरेनकाइमेटस सेल्स होंगे जिनमें कि क्लोरोफिल प्रेजेंट होगा और ये जनरल कॉर्टेक्स का एक पार्ट है। इसके अलावा इंडोडर्मिस और पेरीसाइकिल यहाँ पर नॉट डिस्टिंक्ट है, यानी आप क्लियरली इसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे सेल्स को देखकर। प्राइमरी वस्कुलर बंडल्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो प्राइमरी वस्कुलर बंडल्स है वो है कंज्वाइंट, कोलैटरल, ओपन और इनडार्क। कंज्वाइंट का मतलब ये होता है कि जो जाइलम और फ्लोएम है वो एक ही रेडियस पर प्रेजेंट होंगे। कोलैटरल का मतलब ये होता है कि जाइलम इनर साइड में होगा, अंदर की तरफ होगा, और फ्लोएम बाहर की तरफ होगा। जाइलम अंदर की तरफ यानी कि पिथ की तरफ जाइलम होगा और बाहर की तरफ फ्लोएम प्रेजेंट होगा। तो इस कंडीशन को हम कोलैटरल कंडीशन कहते हैं। ओपन की अगर हम बात करें तो जब जाइलम और फ्लोएम के बीच में कैम्बियम प्रेजेंट होता है तो उस कंडीशन को हम ओपन बोलते हैं। उसके अलावा इन डार्क सिचुएशन वो होती है जब जाइलम में जो प्रोटोजाइलम होता है यानी जो छोटे साइज का जाइलम होता है वो सेंटर की तरफ होता है और जो मेटाजाइलम यानी जो बड़े साइज का जाइलम होता है वो बाहर की तरफ होता है। तो इस कंडीशन को हम इन डार्क कंडीशन कहते हैं। सो प्राइमरी वस्कुलर बंडल्स में आपको कंजॉइंट, कोलैटरल, ओपन और इन डार्क सिचुएशन देखने को मिलेगी। सो डायग्राम को देखने से पहले यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो हमें पता होने चाहिए कि यहाँ पर जो Boerhaavia का स्टेम का ts है जो अभी हम देखने वाले हैं उसमें आपको तीन रिंग्स दिखाई देंगी वस्कुलर बंडल की। एक होगी आउटर रिंग जिसमें आपको 15 से 20 वस्कुलर बंडल दिखाई देंगे जो कि स्मॉलर इन साइज होंगे। उसके बाद आती है मिडल रिंग जिसमें 6 टू 14 ओवल वस्कुलर बंडल्स प्रेजेंट होंगे जिनमें कि सेकेंडरी ग्रोथ भी होती है और इन बंडल्स को हम मेडुलरी बंडल कहते हैं। इसके अलावा इनर रिंग में आपको 2 टू 3 लार्ज वस्कुलर बंडल्स देखने को मिलेंगे और इन्हें भी हम मेडुलरी बंडल्स ही कहते हैं। और ये जो वस्कुलर बंडल है जो इनर रिंग में होते हैं दो वस्कुलर बंडल, उनका जो प्रोटोजाइलम होता है वो आपस में एक दूसरे की तरफ फेस करता रहता है।
और यहाँ पर भी Secondary Growth प्रेजेंट होती है। Boerhaavia के केस में जो कैम्बियल रिंग का फॉर्मेशन होता है उसमें जो कैम्बियम वर्क करता है वो किस तरीके से करता है वो भी हमें पता होना चाहिए। तो यहाँ पर जो कैम्बियम है वो क्या करेगा, ये सेकेंडरी फ्लोएम को बाहर की तरफ कट करेगा और उसके साथ साथ ये पैरेन्काइमेटस ग्राउंड टिश्यू को भी कट करता है जिसे हम स्टोरेज पैरेन्काइमा कहते हैं। सो, बाहर की तरफ ये सेकेंडरी फ्लोएम और स्टोरेज पैरेन्काइमा को कट करेगा, जबकि अंदर की तरफ यानी कि पिथ की तरफ ये सेकेंडरी जाइलम और इसके साथ साथ कंजक्टिव टिश्यू को ये कट करता है अंदर की तरफ। सो कैम्बियम इस तरीके की फंक्शनिंग यहाँ पर शो करता है। इसके बाद the activity of this cambium may stop and new cambium ring may be formed in the parenchyma outside the secondary phloem. In this way successive cambium rings may arise. So यहाँ पर Anomalous secondary growth देखने को मिलती है क्योंकि यहाँ पर जो कैम्बियम है वो एक बार फंक्शन करता है, तो कुछ समय के लिए एक्टिव रहता है और उसके बाद उसके बाहर एक दूसरी कैम्बियल रिंग का फॉर्मेशन हो जाता है। तो इस तरीके से कई कैम्बियल रिंग्स का फॉर्मेशन यहाँ पर होता है और उसी के अकॉर्डिंग वस्कुलर बंडल्स की रिंग्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। पिथ की अगर हम बात करें तो पिथ यहाँ पर लार्ज है और पैरेन्काइमेटस है। सो, ये हमारा Boerhaavia के स्टेम का जो ts है उसका डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है। इसमें आपको सारे पार्ट्स क्लियरली दिखाई देंगे, जैसे कि हमारा एपिडर्मिस, हाइपोडर्मिस, कॉर्टेक्स, उसके बाद इंडोडर्मिस, पेरिसाइकिल, उसके बाद हमारा आता है सेकेंडरी फ्लोएम, उसके बाद कैम्बियम, उसके बाद सेकेंडरी जाइलम जो कि ये पूरा रेड वाला पोर्शन है, और ये जो ब्लैक वाला पोर्शन आप देख रहे हैं, ये जो ब्लैक रिंग है ये कैम्बियम की रिंग है जिसकी फंक्शनिंग की वजह से ही यहाँ पर Anomalous secondary growth देखने को मिलती है। उसके अलावा ये जो कैम्बियम है ये सेकेंडरी जाइलम और कंजक्टिव टिश्यू कट करता है अंदर की तरफ और ये सेकेंडरी फ्लोएम और पैरेन्काइमा बनाता है बाहर की तरफ। इसके साथ साथ आपको कुछ और वस्कुलर बंडल्स भी देखने को मिलेंगे जो कि आपको सेंटर रीजन में देखने को मिलेंगे। तो इन बंडल्स को हम मेडुलरी बंडल्स भी कहते हैं। ओवरऑल आपको थ्री रिंग्स यहाँ पर दिखाई देंगी वस्कुलर बंडल की। एक आउटर रिंग, ये जो आप रिंग देख रहे हैं ये आउटर रिंग है जिसमें बहुत सारे वस्कुलर बंडल्स प्रेजेंट है। इसके बाद एक मिडल रिंग जिसमें six to fourteen vascular bundles present होंगे और एक सेंट्रल रिंग जिसमें दो से तीन वस्कुलर बंडल प्रेजेंट होते हैं। तो Boerhaavia के केस में आपको कुछ इस टाइप का अरेंजमेंट देखने को मिलेगा। सो, ये Boerhaavia की स्टेम का सेलुलर डायग्राम है ts का, और यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा एपिडर्मिस जिसके ऊपर है क्यूटिकल। यहाँ पर सेक्शन में आपको हेयर्स भी दिखाई देंगे, इसके साथ साथ स्टोमेटा भी यहाँ पर प्रेजेंट होगी। एपिडर्मिस के बाद हमने आपको बताया था कि कॉर्टेक्स है और कॉर्टेक्स दो लेयर में डिविजिबल थी वहां पर जब हम डिस्कस कर रहे थे। सो कॉर्टेक्स में सबसे पहले आता है कोलेनकाइमेटस हाइपोडर्मिस और उसके बाद आता है क्लोरेनकाइमेटस जनरल कॉर्टेक्स। उसके बाद हमारा आता है इनडिस्टिंक्ट इंडोडर्मिस और पेरिसाइकिल।
उसके बाद हमारे पास है यहाँ पर प्राइमरी फ्लोएम के सेल्स हैं जो कि एकदम क्रश हो चुके हैं Secondary Growth होने के बाद। उसके बाद हमारा आता है सेकेंडरी फ्लोएम। ये जो रीजन आप देख रहे हैं ये सेकेंडरी फ्लोएम का रीजन है। उसके बाद ये जो ब्लैक वाला पोर्शन है ये हमारा कैम्बियम है जिसकी एक्टिविटी की वजह से Secondary Growth हुई है। और ये कैम्बियम क्या करता है, ये कैम्बियम सेकेंडरी जाइलम और कंजक्टिव टिश्यू को अंदर की तरफ कट करता है और सेकेंडरी फ्लोएम और पैरेन्काइमा को बाहर की तरफ कट करता है। सो ये कैम्बियम इस तरीके से फंक्शन करता है। तो यहाँ पर जो आप देख रहे हैं ये हमारा सेकेंडरी जाइलम है और इसके साथ साथ यहाँ पर जो सेल्स हैं वो है कंजक्टिव टिश्यू के। उसके बाद आपको यहाँ पर सबसे नीचे छोटे छोटे पैचेस में प्राइमरी जाइलम दिखाई देगा और इसके बाद आपको मिडल रिंग दिखाई देगी वस्कुलर बंडल्स की, जिनमें कि four to six vascular bundles present हो सकते हैं। और सेंटर में आपको जो वस्कुलर बंडल्स दिखाई देंगे, सेंटर में आपको दो वस्कुलर बंडल दिखाई देंगे जिनका जो प्रोटोजाइलम होगा वो एक दूसरे की तरफ फेस कर रहा होगा। तो ये भी हमारे मेडुलरी बंडल्स हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो रेड वाला पोर्शन है ये हमारा जाइलम है, ब्लैक वाला ये कैम्बियम है और ये जो ब्लू वाला है ये फ्लोएम है। तो ये जो पूरा स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं ये मेडुलरी बंडल है। सो Boerhaavia के केस में आपको कुछ इस टाइप का अरेंजमेंट देखने को मिलेगा। यहाँ पर Anomalous secondary growth देखने को मिलेगी क्योंकि कैम्बियम की फंक्शनिंग की वजह से यहाँ पर आपको वस्कुलर बंडल्स की रिंग्स देखने को मिल रही हैं। सो आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को SCRIBE करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you so much.